Hello guys, welcome to CSS tutorial series. Guys, आज के इस लेक्चर के इनसाइट हम CSS Text Decoration के ऊपर डिस्कस करेंगे। तो गाइस, इस लेक्चर को आप लास्ट मोमेंट तक वॉच करें क्योंकि ये लेक्चर आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस, इस लेक्चर के इनसाइट हम text decoration के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें हम text decoration line, text decoration colour, text decoration style, text decoration thickness, text decoration in five properties के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए step by step in five properties को विथ एग्जांपल समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं एक हेडिंग बना लेता हूँ। यहाँ मैंने हेडिंग में टेक्स्ट दिया यश प्रोग्राम, और अभी मैं इसे ब्राउज़र पर रन करके आपको बताता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको इस तरीके से आउटपुट दिखाई दे रहा है। ये अभी इसका डिफ़ॉल्ट व्यू है। अभी इसके ऊपर अगर मैं लाइन देना चाहता हूँ या अंडरलाइन देना चाहता हूँ या लाइन थ्रो करना चाहता हूँ, तो इसके लिए मुझे text decoration लाइन नेम की प्रॉपर्टी का यूज़ करना होगा। किस तरीके से कर सकते हैं, यहाँ पर जो हेड सेक्शन है उसमें मैं स्टाइल टैग का यूज़ करूँगा क्योंकि मैं इस हेडिंग के ऊपर CSS अप्लाई करना चाहता हूँ। अगर आप ऐसा करते हैं तो आप इंटरनल CSS यूज़ कर रहे हैं। यहाँ पर मैं एच वन एलिमेंट को डिफाइन करूँगा और यहाँ पर प्रॉपर्टी यूज़ करूँगा मैं text decoration लाइन। यहाँ पर सबसे पहले मैं अंडरलाइन करता हूँ। चलिए सेव करते हैं और ब्राउज़र पे रीलोड करके चेक करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके नीचे अंडरलाइन आ चुका है। अब मान लीजिए कि मैं अंडरलाइन नहीं करना चाहता, मैं overline करना चाहता हूँ, तो किस तरीके से कर सकते हैं। overline का मतलब होता है कि टेक्स्ट के ऊपर लाइन आएगा। तो यहाँ अंडरलाइन हटाकर overline कर देते हैं। चलिए सेव करते हैं और रीलोड करके चेक करते हैं इस तरीके से। अब मान लीजिए कि आप लाइन थ्रो करना चाहते हैं, यानी कि इस टेक्स्ट को आप काटना चाहते हैं, तो इसके लिए आप HTML में एस टैग यूज़ करते हैं जिसे एस टी कहा जाता है, और यहाँ पर आपको लाइन थ्रो यूज़ करना होगा।
इस तरीके से आप देख पा रहे हैं यहाँ पर इस तरीके से। अब मान लीजिए कि यहाँ पर कोई लिंक हो, जैसे कि मैं यहाँ पर एंकर टैग यूज़ कर रहा हूँ, यहाँ पर मैंने लिख दिया codeash और यहाँ पर एट्रीब्यूट यूज़ किया मैंने एच आर एफ और यहाँ हैश लिख दिया। ठीक है, चलिए रीलोड करके चेक करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर अंडरलाइन आ रहा है। अब मान लीजिए कि आप इस अंडरलाइन को हटाना चाहते हैं तो क्या करेंगे, तो इसके लिए आपको यहाँ पर text decoration लाइन प्रॉपर्टी का यूज़ करना होगा। मैं यहाँ पर जो ए एलिमेंट है इसको डिफाइन कर रहा हूँ और यहाँ पर मैं text decoration लाइन नेम की प्रॉपर्टी का यूज़ करूँगा और इसे नन कर दूँगा, यानी कि जो लाइन आ रहा है वो हट जाए। आप देख सकते हैं यहाँ से जो अंडरलाइन है वो हट चुका है। अब इसी तरीके से आप यहाँ पर और भी जो अदर प्रॉपर्टीज़ है उनका यूज़ कर सकते हैं text Decoration के लिए। जैसे कि मैंने बताया था text Decoration कलर, तो अगर आप इसे कलर देना चाहते हैं तो सबसे पहले तो मैं इसे अंडरलाइन कर देता हूँ या फिर overline कर देता हूँ, इनमें से कोई भी करता हूँ तो ज़्यादा बेटर तरीके से आपको समझ में आएगा। वैसे तो इसके ऊपर भी कर सकते हैं, मैं बता देता हूँ आपको। आपको यहाँ यूज़ करना है text Decoration कलर और यहाँ कलर में दे देता हूँ रेड। सेव करते हैं और रीलोड करते हैं यहाँ पर, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो लाइन है इसका कलर रेड हो चुका है। अब अगर यही लाइन overline है या अंडरलाइन है तब भी इसका कलर क्या होगा, रेड होगा। मैं यहाँ पर overline कर देता हूँ, रीलोड करता हूँ, आप देख सकते हैं। मैं अंडरलाइन कर देता हूँ यहाँ पर, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर इस तरीके से। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर text Decoration स्टाइल की बात करते हैं। यहाँ पर यहाँ मैंने text Decoration स्टाइल की बात की, तो चलिए text Decoration स्टाइल में मैं यहाँ सॉलिड कर देता हूँ। सॉलिड करने से क्या होगा, ये जो लाइन है ये सॉलिड हो जाएगी, जो अभी डिफ़ॉल्ट में ऑलरेडी सॉलिड ही है। अभी यहाँ पर डैश्ड यूज़ करते हैं, इससे बेटर तरीके से समझ में आएगा आपको। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो लाइन है यहाँ डैश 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 इस तरीके से दिखाई दे रहा है। इसी तरीके से यहाँ पर आप डोटेड यूज़ कर सकते हैं। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर लाइन में डॉट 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 इस तरीके से आ रहा है। इसी तरीके से आप थिकनेस भी इसका बड़ा घटा सकते हैं। तो इसके लिए क्या करना होगा आपको, सबसे पहले मैं यहाँ पर ये जो text Decoration स्टाइल है इसे हटा देता हूँ। आप रख भी सकते हैं, मैं इसे हटा रहा हूँ। सेव करते हैं और वापस से यहाँ पर इस तरीके से लाइन दिखाते ताकि आपको बेटर तरीके से समझ में आए। यहाँ पर मैं प्रॉपर्टी यूज़ कर रहा हूँ text Decoration थिकनेस, ठीक है। और यहाँ पर मैं इसे 5 पिक्सल कर देता हूँ। सेव करते हैं, यहाँ पर रीलोड करके चेक करते हैं तो आप देख सकते हैं ये 5 पिक्सल बढ़ गया है। आप इसे परसेंट में भी सेट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर 30% कर देता हूँ। आप देख सकते हैं इस तरीके से दिखाई दे रहा है। अब आप शॉर्टेड प्रॉपर्टी भी यूज़ कर सकते हैं। शॉर्टेड प्रॉपर्टी का मतलब क्या होता है? शॉर्टेड प्रॉपर्टी का मतलब होता है कि केवल आप text Decoration यूज़ करेंगे, यानी कि ये अदर प्रॉपर्टी है। अभी मैं यहाँ पर सब कुछ हटा देता हूँ। यहाँ पर ये मैंने पूरा ही हटा दिया यहाँ से। अभी सेव करते हैं और यहाँ पर रीलोड करके चेक करते हैं। आप देख सकते हैं इस तरीके से दिखाई दे रहा है। अब मैं वापस यहाँ पर जो एच वन एलिमेंट है उसको डिफाइन कर रहा हूँ और मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ text Decoration, ये वाली प्रॉपर्टी यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पर मैंने लिखा अंडरलाइन, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आ जाएगा अंडरलाइन। अगर मैं यहाँ पर लिख देता हूँ overline, तो यहाँ पर आ जाएगा overline. मैं यहाँ पर लिख देता हूँ लाइन थ्रू, तो यहाँ पर ये जो लाइन है इस तरीके से थ्रो हो जाएगा। इसी तरीके से यहाँ पर भी मैं text Decoration का यूज़ कर रहा हूँ केवल। अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर लाइन नहीं है और मैं इसका यूज़ करूँगा तब भी यहाँ पर अंडरलाइन नहीं दिखाई देगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर ये मैंने बताया कि ये text Decoration है। अब लाइन थ्रो तो मैंने कर दिया है जैसे कि, ठीक है ना। अब यहाँ पर मैं इसका कलर भी देना चाहता हूँ तो बस स्पेस दे के मैंने यहाँ पर लिखा रेड, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इसका कलर क्या हो गया, रेड हो गया। अब इसी तरीके से आगे आपने लिख दिया यहाँ पर फाइव पिक्सल, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये फाइव पिक्सल बढ़ गया इस तरीके से। अब यहाँ पर आगे आप इस तरीके से डोटेड लिख देंगे तो यहाँ रिलोड करते हैं तो ये देख सकते हैं आप डोटेड हो गया इस तरीके से। तो गाइस आज के इस लेक्चर के इनसाइट हमने CSS Text Decoration के ऊपर डिस्कस किया। I hope कि आपको ये लेक्चर बहुत अच्छे समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय।